तो आप मुझे हमेशा ही कमेंट करते रहते हैं कि दीदी कुछ हेल्दी सा और टेस्टी सा बनाइएगा, जिसे हम बच्चों को भी टिफ़िन में दे सकते हैं। तो चलिए आप सबकी फरमाइश पर मैं आज लेकर आई हूँ पालक की हेल्दी और ये टेस्टी रेसिपी, जो झटपट बन जाती है, ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है और आसानी से बन जाएगी, एक चम्मच तेल में बन जाएगी। Guys welcome back to my channel. I hope आप सब अच्छे से होंगे और अपना खूब सारा ख्याल रख रहे होंगे। तो चलिए आज की हमारी हेल्दी वाली रेसिपी बनाकर तैयार करेंगे। एक कढ़ाई ली है, दो ग्लास पानी बड़े वाले डाल दिए हैं और इसमें मैंने डाल दिया है 300 ग्राम के लगभग पालक। इसको मैंने साफ़ करके अच्छे से धोकर रख लिया था। दो इंची का अदरक का टुकड़ा डाल दिया है छील कर और तीन ही मैंने हरी मिर्ची इसमें ऐड कर दी है। अगर आप सिर्फ बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्ची स्किप कर सकते हैं। हाई फ्लेम पर करते हुए आपको पालक को अच्छे से उबाल आने देना है, यानी एक से दो उबाल में ही हमारा पालक अच्छे से उबल कर रेडी हो जाता है। तो बस अब ये पालक उबल गया है, गैस कर देंगे बंद। और अब आपको करना है एक प्रोसेस। क्या एक बड़ा बाउल लीजिए, उसमें एकदम चिल्ड पानी या फिर पानी के साथ आप आइस क्यूब डाल दीजिए, जिससे कि पानी खूब सारा ठंडा हो जाएगा। और इसमें हम डाल देंगे ये पालक के उबले हुए पत्ते। इससे क्या होगा, दो चीज़ें हो जाएंगी। एक तो पालक हमारा जल्दी से ठंडा हो जाएगा और दूसरा जब हम पालक को पीसेंगे तो इसका कलर एकदम हरा ही बना रहेगा, एकदम ग्रीन ग्रीन, काला जैसा नहीं पड़ेगा। अगर आप पालक आलू, पालक पनीर, पालक का पराठा या पालक की पूरी बना रहे हैं तो इस तरह से ही ये पालक का प्रोसेस आपको करना होगा, जिससे कि इसका कलर भी बहुत अच्छा आएगा। अब मैं इसमें डाल दूंगी आधा कप ठंडा पानी। ठंडा ही पानी अभी भी मैं इसमें डाल रही हूँ, आप चाहें तो नॉर्मल पानी भी डाल सकते हैं। तो बस इसका ढक्कन लगाकर एकदम बारीक पीस लेना है। और ये देखिए एक बार हमारे पालक का आप कलर देखिएगा कितना परफेक्ट आया है, बिल्कुल बारीक हमने इसे पीस लिया है। चलिए अब लेते हैं एक बाउल और इसमें मैंने एक कप के लगभग, यानी थोड़ी सी दो चम्मच कम है एक कप में, उतनी भर के मैंने कप में सूजी डाल दी है। सूजी आप बारीक मोटी कोई भी ले सकते हैं। ये मैंने लिया है बेसन, दो बड़ा चम्मच मैं इसमें बेसन का ऐड कर दूंगी। अगर छोटी वाली चम्मच से देखा जाए जिससे आप दाल चावल खाते हैं तो वो चार चम्मच के लगभग होगा। और इस तरह से एक बार विस्कर चला देंगे, जिससे कि हमारे बेसन में कोई गांठ हो गई होगी, क्योंकि बेसन जब छान करके भी रख देते हैं ना तो छोटी-छोटी सी उसमें गांठें जैसी हो जाती हैं। तो बस एक बार चलाकर मैं इसमें पिसा हुआ पालक डाल दूंगी। अब आप कलर, इसका कलर देख लीजिए पालक का कितना परफेक्ट है, बिल्कुल अलग नहीं है, बिल्कुल जैसा हमने पालक उबाला था वही कलर का ये बन करके रेडी हो रहा है। और ये देखिए मैंने इसे विस्कर से अच्छे से मिला दिया है। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख लीजिए, बिल्कुल ऐसी ही होनी चाहिए। अब मैं ले रही हूँ दो बड़े साइज़ के प्याज लिए थे, जिनको मैंने चॉपर में बारीक बारीक काट करके रख दिया था, बस वही ऐड कर देंगे। वेजीज आप अपने पसंद से इसमें कोई और ऐड कर सकते हैं, जैसे पत्ता गोभी है, बीन्स है, मटर है, आपकी पसंद से कोई भी डाल सकते हैं, या कोई सब्जी पसंद नहीं करते तो इसको उसको स्किप आप कर सकते हैं। और ये मैंने किसी हुई गाजर डाल दिया एक बड़ी वाली। शिमला मिर्ची को भी मैंने चॉपर में ही काट लिया था, जिससे कि उसके बारीक बारीक टुकड़े हो जाएंगे। और बस अब मैं इसमें डाल दूंगी एक चम्मच नमक का। और आप चाहें तो इसमें किस करके पनीर ले सकते हैं, कॉर्न के दाने भी डाल सकते हैं, मतलब आप इसमें खूब सारी वेजीज डाल सकते हैं। खूब सारा वेजीज डालकर हेल्दी सा इसे बनाइएगा। और इसमें मैंने दरदरी कुटी हुई लाल मिर्ची डाल दी है, डेढ़ चम्मच के लगभग। थोड़ा सा मसाला तीखा ही लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा टेस्टी भी करेगा। और ये मैंने इसमें डाल दिया है गरम मसाला आधा चम्मच ही, एक चम्मच लाल मिर्ची डाल दी है। कश्मीरी लाल मिर्च है, ये तीखी नहीं होती है क्योंकि हमने कुटी हुई लाल दरदरी कुटी हुई लाल मिर्ची भी डाली है और हरी मिर्ची भी डाली है। तो बस अब फिर से मैंने ले लिया है विस्कर और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब फिर से आप एक बार कलर देख लीजिए और कंसिस्टेंसी देख लीजिए, इसी तरह की होनी चाहिए, ना ये पतली ना गाढ़ी, बिल्कुल परफेक्ट इसी कंसिस्टेंसी का ये बनना चाहिए। अब हम क्या करेंगे, 10 मिनट इसे रेस्ट कर देने रख देंगे, जिससे कि ये जो हमने सूजी डाली है वो अच्छे से फूल करके रेडी हो जाएगी। और ये देखिए 10 मिनट हो गए हैं। अब मैं क्या करूँगी, मैं क्या जो नाश्ता है थोड़ी देर बाद बनाऊँगी, लेकिन अभी आपको दिखाने के लिए मैं क्या करूँगी, 3 से 4 चम्मच दूसरे बाउल में जो हमारे नाश्ते का बैटर है वो इसमें ऐड कर देंगे। आप जब नाश्ता बना रहे हों तभी ये प्रोसेस करिएगा। तो मैंने यहाँ पर देखिए 3 से 4 चम्मच ये बैटर ले लिया। इसकी कंसिस्टेंसी फिर से आप एक बार देख लीजिए। इसमें मैं डाल रही हूँ आधा ये है इनो का पैकेट, आप बेकिंग पाउडर भी आधा चम्मच ले सकते हैं। पूरा इतना जो हमारा बैटर है इसमें पूरा शैसे इनो का मत डालिएगा, आधा ही डालिएगा, लगभग आधा चम्मच के लगभग होगा। 2 चम्मच पानी डाल दिया है मैंने इसमें, क्योंकि जो इनो है उसको एक्टिव करने के लिए। 2 चम्मच ही मैंने कुकिंग ऑयल इसमें डाल दिया है। अब हम हल्के हाथ से अपने बैटर को अच्छे से मिला लेंगे। बिल्कुल आपको बिल्कुल ज़्यादा देर नहीं इसे फेंटना है, सिर्फ 2 से 3 सेकंड ही आप इसे फेंटिएगा। अब देखिए ये जो हमारा बैटर है एकदम फ्लफी और हल्का हो गया है। गैस पर मैंने रख दी है ये फ्राई पैन और इसमें थोड़ा सा 1 से 2 बूंद चम्मच से मैं कुकिंग ऑयल लगा दूंगी। आप यहाँ पर बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें मैं सुंदर बनाने के लिए डाल दूंगी वाइट वाली तिल। ये भुनी हुई मेरी तिल है, आपके पास अगर नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। मैंने ये जो सुंदर दिखेगा, देखने में अच्छा लगता है, इसलिए मैंने तिल का इस्तेमाल किया है। अब मैं दो से तीन चमचे भर के इसमें ये बैटर डाल दूँगी। आप बैटर और भी को मतलब जो नाश्ता बना रही हूँ कोई और शेप का भी बना सकते हैं, छोटा बड़ा भी बना सकते हैं, आपकी मर्ज़ी के हिसाब से बना सकते हैं। मुझे क्या है थोड़ा बाहर जाना है तो मैं ये आपको बड़ा बड़ा ही बना करके दिखा रही हूँ। ये देखिए इसको पाँच से सात मिनट अच्छे से एक साइड से आपको पकने देना है। बहुत ही इजीली ये निकल जाता है। देख रहे हैं, देखने में ही बहुत टेस्टी है, खाने देखते ही खाने का मन करेगा क्योंकि ये हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। तो बस दूसरी साइड से भी हमें इसे ऐसे ही ढककर पाँच से सात मिनट पकाना होगा। उससे पहले मैंने दो बूंद फिर से इसमें ऑयल का इस्तेमाल किया है। तो देख रहे हैं आप, हमारे तीन से चार चम्मच तेल में ही, कुकिंग ऑयल में ही पूरा प्लेट भर के यानी पूरे घर के लिए नाश्ता बन करके रेडी हो जाएगा। आप ये बच्चों को दे सकते हैं, इसमें ज़्यादा कोई झंझट ही नहीं है। तो बस इसे अच्छे से स्पैचुला से दबाते हुए आपको क्रिस्पी होने तक सेक लेना है। एक जो हमारा ये नाश्ते का पीस है, इसको सेकने में सात से आठ मिनट आपको लग जाएगी। तो आपको इसे सेकना होगा एकदम पेशेंस के साथ। एक साइड से आपको ब्राउन ब्राउन दिखे तभी आप इसे पलटिएगा, पलटने की जल्दी बिल्कुल मत करिएगा। तो आप मुझे बताइए आज की ये जो मेरी रेसिपी है आप कौन सी सिटी से देख रहे हैं, और अगर वीडियो पसंद आ रही हो रेसिपी तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर लें अभी जाकर, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। और ये देखिए उलट पुलट करते हुए मैंने इसे अच्छे से क्रिस्पी होने तक सेक लिया है। कितना परफेक्ट हमारा नाश्ता बन करके रेडी हुआ है। तो चलिए मैं इसी तरह से दूसरा भी सेक करके रेडी कर लूँगी। बाद में जब सब लोग खाएंगे तभी मैं इसे सेक लूँगी। तो अच्छे से दो से तीन चमचे आप भर के मोटा पतला आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। मैंने इसे इसी तरह से फैला दिया है। गैस का फ्लेम जब आप बैटर डालें फ्राई पैन में तो एकदम लो पर कर लीजिए। जो भी मैं रेसिपी आप सभी के लिए बनाती हूँ बिल्कुल परफेक्ट मेज़रमेंट के हिसाब से आपको बताती हूँ। और ये देखिए दूसरा हमारा नाश्ते का पीस भी बन करके रेडी हो गया है। अब आप इसे हरे धनिए की चटपटी वाली चटनी से, सॉस से या फिर टमाटर की लाल वाली चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। ये जो हरी चटनी और टमाटर की लाल चटनी मैंने कई बार आपके साथ शेयर की हुई है, चैनल पर अपलोड है, आप जाकर देख भी सकते हैं। और ये देखिए हमारा आज का आपकी फरमाइश पर हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बन करके रेडी हो गया है। एक बार आप इसे घर पर ज़रूर बना करके ट्राई करिएगा। I hope आज की मेरी ये हेल्दी रेसिपी आप सभी को पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक कर लें, शेयर कर लें और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।